Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Bharatiya Janata Party ने उत्तर प्रदेश की दो लोकसभा सीटों आजमगढ़ और रामपुर के लिए हुए उपचुनाव में शानदार जीत हासिल कर ली है। एक तरफ उसने समाजवादी पार्टी के गढ़ रहे आजमगढ़ में दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ को जिता लिया है, तो वहीं दूसरी तरफ आजम के गढ़ कहे जाने वाले रामपुर में भी ऐतिहासिक जीत हासिल की है। रामपुर लोकसभा सीट पर यह चौथा मौका है जब भाजपा ने जीत हासिल की है। Azam Khan के समर्थक समाजवादी पार्टी प्रत्याशी मोहम्मद असीम रजा को तीन लाख पच्चीस हजार के करीब वोट मिले, जबकि भाजपा कैंडिडेट घनश्याम लोधी को तीन लाख सड़सठ हजार वोट मिले हैं और उन्होंने करीब बयालीस हजार वोटों से जीत हासिल कर ली है। घनश्याम लोधी कभी Azam Khan के करीबी थे। रामपुर लोकसभा सीट पर भाजपा की जीत के पीछे बसपा के वोटों का ट्रांसफर होना भी माना जा रहा है। दो हज़ार उन्नीस में सपा और बसपा ने मिलकर चुनाव लड़ा था और यह सीट सपा के खाते में गई थी। लेकिन इससे पहले दो हज़ार चौदह की बात करें तो भाजपा के दिवंगत नेता डॉक्टर नेपाल सिंह को जीत मिली थी। तब कहा गया था कि बसपा और कांग्रेस ने भी मुस्लिम उम्मीदवार उतार दिए थे और इसी के चलते सपा हार गई थी। इस बार बसपा और कांग्रेस ने उम्मीदवार ही नहीं उतारा था। इसके बाद भी सपा कैंडिडेट को करारी शिकस्त झेलनी पड़ी, जबकि Azam Khan बीमारी के बाद भी खुद प्रचार कर रहे थे। माना जा रहा है कि सपा और भाजपा के बीच सीधे मुकाबले में भगवा दल की जीत के पीछे तीन वजहें हैं। एक तो भाजपा ने ओ बी सी उम्मीदवार उतारा था, दूसरा बसपा के दलित वोटों का ट्रांसफर भाजपा के पक्ष में हुआ, तीसरा कांग्रेस नेता नवाब काजिम अली खान की ओर से भाजपा को समर्थन का ऐलान किया जाना। यदि हम दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव के आंकड़ों की बात करें तो हमें सच्चाई भी जान पड़ती है। दो हज़ार चौदह में नेपाल सिंह को तीन लाख अंठावन हजार मत मिले थे, जबकि सपा के नसीर अहमद को तीन लाख पैंतीस हजार के करीब वोट हासिल हुए थे। वहीं कांग्रेस के नवाब काजिम अली खान डेढ़ लाख से ज्यादा वोट ले गए थे और बसपा के अकबर हुसैन भी इक्यासी हजार वोट हासिल करने में सफल हुए थे। ऐसे में इस बार कांग्रेस और बसपा के गैर हाजिर रहने से इन वोटों का बंटवारा सपा और भाजपा के बीच ही होना था। साफ है कि नवाब के बाद भाजपा को समर्थन करने से कांग्रेस के वोटों का एक हिस्सा घनश्याम लोधी को मिल गया। इसके अलावा बी एस पी के दलित वोटर्स ने भी भाजपा को ही पसंद किया। इस तरह बसपा का हाथी शायद भाजपा की करवट बैठ गया और नवाब का साथ तो खुले तौर पर भाजपा के साथ ही था। ऐसे में इस चुनाव में एक तरफ सपा के ओवर कॉन्फिडेंस को उजागर कर दिया तो वहीं Azam Khan को भी झटका दे दिया है, जो खुद प्रचार में उतरे थे। भाजपा के लिहाज से बात करें तो Rampur में Azam Khan की मौजूदगी में जीत हासिल करना उसके लिए बड़ी सफलता है। जिस रामपुर की दो विधानसभा सीटों पर Azam Khan और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम जेल में रहकर भी जीत गए थे, उस पर उनकी मौजूदगी में हार होना सपा के लिए बड़ी किरकिरी है। इस उपचुनाव के बाद सपा मुखिया अखिलेश यादव की रणनीति पर भी सवाल उठ सकते हैं, जो आजमगढ़ और Rampur में किसी भी सीट पर प्रचार के लिए नहीं गए। ऐसे में आने वाले दिनों में वह एक बार फिर से पार्टी के अंदर और बाहर निशाने पर आ सकते हैं। इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.